हेलो दोस्तों, Vertex Classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक्सरसाइज 5.5 Differentiation चैप्टर जो चल रहा था, पहले भी हमने इस पर कुछ क्वेश्चंस बना रखे हैं। तो Differentiation का आज हम एक्सरसाइज पढ़ेंगे 5.5 का क्वेश्चन नंबर 3, 5.5 क्वेश्चन नंबर 5.5 का क्वेश्चन नंबर थर्ड पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि मेरे पास फंक्शन दे रखा है y equal to log x की पावर cos x, y बराबर log x की पावर cos x दिया है। तो मेनली इस टाइप के क्वेश्चंस में हम करते क्या हैं, अगर किसी भी फंक्शन की पावर दे रखी है मेरे पास, अगर किसी भी फंक्शन की पावर दे रखी है तो हम इसमें जो है लॉग ले लेते हैं, वो भी दोनों तरफ ले लेते हैं। अगर लॉग ले लेंगे उससे क्या हो जाएगा, क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। तो हम क्या करेंगे, taking log both side, taking log both side, दोनों तरफ क्या करेंगे हम लॉग ले लेंगे, ठीक। तो हमारा फंक्शन हो जाएगा log y equal to log log x की पावर cos x, ये हमारा फंक्शन हो जाएगा। तो क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले पहले हम लॉग की प्रॉपर्टी देख लेते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मेरे पास दिया हो लॉग m की पावर n, क्या दिया हो, लॉग m की पावर n दे रखा हो, तो हम इसमें क्या करेंगे, फॉर्मूला जो यूज़ करते हैं n हमारा ये वाला आगे आ जाएगा, n log m, ये हमारी लॉग की प्रॉपर्टी होती है, यही हम अप्लाई यहाँ पर करेंगे। तो लिखेंगे log y equal to log m की पावर है, ये n है, ये m है, मान लेते हैं ये m के फॉर्म में लिखा होगा, ये n के फॉर्म में लिखा होगा। तो लॉग m की पावर n मेरा लिखा है, तो हम क्या करेंगे, n log m use करेंगे। तो ये cos x हमारा क्या आएगा, आगे आ जाएगा cos x log log x, ये फंक्शन मेरे पास बचेगा। अब मेरे पास क्या है, एक हमारा जो है लॉग का फंक्शन मेरे पास आ गया है, एक मेरे पास क्या आ गया, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन आ गया। अब हमें इसमें क्या Differentiation करना होगा, तो Differentiation से पहले हम सबसे पहले क्या करेंगे कि किसी एक को फर्स्ट, फर्स्ट फंक्शन मान लेंगे और किसी एक को सेकंड फंक्शन मान लेंगे। तो cos x को हम क्या करेंगे, फर्स्ट फंक्शन मान लेंगे और log log x को क्या करेंगे, सेकंड फंक्शन मान लेंगे। जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में पहले से भी पढ़ चुके हैं Differentiation के कुछ फॉर्मूलेज, जैसे कि हमारे पास कोई फंक्शन दो दिए हुए, जैसे कि d upon d x first function into second function, तो इसका जो फॉर्मूला यूज़ करते हैं, क्या यूज़ करते हैं, first function as it is लिखते हैं, d upon d x second का Differentiation करते हैं plus second as, as it is लिखते हैं और d upon d x first का Differentiation करते हैं। ये हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे। फर्स्ट हमारा function as it is, second का Differentiation प्लस सेकेंड फंक्शन मेरा एज इट इज और फर्स्ट का Differentiation. ये हम Differentiation में दो फंक्शन के लिए फॉर्मूला यूज़ करते हैं, तो वही फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। और लॉग बाई का Differentiation क्या होगा, तो इसका भी हम पहले फॉर्मूला बता देते हैं, d upon d x लॉग एक्स का फॉर्मूला मेरे पास होता है, अगर डिफ्रेंशिएट करें वन अपॉन एक्स होता है, मतलब जो एक्स का ये है मेरा लगा हुआ है लॉग के साथ कनेक्ट है, वो हमारा क्या आएगा, डिनोमिनेटर में चला जाता है। तो लॉग बाई का अगर हम Differentiation करेंगे तो लॉग बाई का Differentiation आएगा वन अपॉन बाई, ये तो लॉग का हुआ है, चेन रूल से इस बाई का करेंगे, जब चेन रूल से इस बाई का करेंगे तो बाई का हो जाता है मेरा differentiation d y upon d x equal to, फिर हम यही फॉर्मूला यूज करेंगे वन इंटू सेकेंड वाला। तो क्या करेंगे, फर्स्ट हमारा एज इट इज रहेगा, कॉज एक्स को एज इट इज लिखेंगे into d upon d x, second का क्या कर देंगे, Differentiation करेंगे log log x plus cos x as it is लिखा, सेकेंड का हमने करा है Differentiation के फॉर्म में लिखे, प्लस सेकेंड मेरा एज इट इज रहता है तो सेकेंड मेरा एज इट इज लिख देंगे लॉग लॉग एक्स। अब फिर क्या करेंगे, फर्स्ट का Differentiation करेंगे, तो फर्स्ट का differentiation d upon d x cos x. ये हमने क्या करा, जो हमारा फॉर्मूला होता है Differentiation में मेनली फार्मूला फर्स्ट सेकंड के लिए यूज़ करते हैं, वो अभी हमने यहाँ पर यूज़ किया है, अभी मैंने जो है Differentiation नहीं किया है। तो अब हम दोनों तरफ क्या कर रहे हैं, Differentiation फंक्शन का कर रहे हैं। तो one upon y d y upon d x equal to cos x into log x का अगर हम Differentiation करेंगे, हमने लिखा है लॉग एक्स का Differentiation वन अपॉन एक्स होता है, लेकिन ये लॉग एक्स है जो, इसको हम क्या करेंगे, एक्स एज एक्स को एज इट इज मान रखेंगे कि ये एक्स की फॉर्म में लिखा हुआ है। तो इस लॉग एक्स का करेंगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन लॉग एक्स। मान लिया कि ये फंक्शन की एक्स की फॉर्म में कुछ लिखा होगा तो ये हो जाएगा वन अपॉन लॉग एक्स, ठीक है। अब चेन रूल से इस, ये तो मेरा लॉग का हुआ ना Differentiation, अब इस चेन रूल से इस लॉग एक्स का करेंगे तो ये हो जाएगा one upon x plus log log x as it is, हमने क्या करा, लॉग लॉग एक्स को हमने एज इट इज लिख दिया, इंटू कॉज एक्स का Differentiation होता है, अगर आपको फॉर्मूले नहीं याद तो यहाँ से देख सकते हैं, d upon d x cos x का Differentiation माइनस का साइन एक्स। जो भी सी से फंक्शन स्टार्ट होता है Differentiation में वो माइनस का फंक्शन आता है Differentiation में, तो कॉज एक्स का Differentiation लिखेंगे हम माइनस का साइन एक्स। तो यहाँ से मेरा आ जाएगा one upon y d y upon d x equal to cos x का वन में मल्टीप्लाई, इस कॉज एक्स का वन में मल्टीप्लाई और इस वन में मल्टीप्लाई, तो मेरा हो जाएगा function cos x upon x log x, x log x plus minus का मल्टीप्लाई करेंगे, मेरे पास माइनस आ जाएगा। साइन एक्स को पहले लिख लेते हैं, sine x into log log x, ये मेरा फंक्शन आ गया। स्पेस थोड़ा यहाँ पर कम पड़ रहा है तो आप लोग क्या करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लिए। हम क्या करेंगे, इसको रफ करेंगे और आगे से कंटिन्यू करेंगे, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो हमारा फंक्शन जो आ गया है इसको मैं रब कर देता हूँ, आप लोग नोट करना चाहें स्क्रीनशॉट ले लिए। तो मेरा फंक्शन जो आया है यहाँ पर आया है one upon y d y upon d x, one upon y d y upon d x equal to cos x upon log x, x log x, x log x minus sine x into log x. ये मेरा हमारा आ गया था function one upon y d y upon d x, ये मेरा फंक्शन आया। अब क्या करेंगे, हमें फाइंड आउट क्या करना होता है डिफरेंशिएशन में, d y d x find out करना होता है। तो हम यहाँ से निकालेंगे d y upon d x, d y upon d x, इसको भी रब कर देते हैं, कोई काम का नहीं है। तो d y upon d x आ जाएगा, ये बाई हमारा डिनोमिनेटर में क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो बाई हमारा कहाँ पहुँच जाएगा, न्यूमरेटर में, इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो y cos x upon x log x minus sine x into log x. अब बाई की मेरे पास वैल्यू क्या थी, ये जो बाई है हमारा क्या है, इसको भी जो फंक्शन दिया था बाई का, उसकी उस बाई की हम क्या कर देंगे, वैल्यू पुट कर देंगे। तो हमारा डी वाई डी एक्स आ जाएगा, d y upon d x equal to log x की पावर कॉज एक्स बाई की वैल्यू दी थी हमने, वहाँ पर बाई की वैल्यू ये पुट कर दी है, और ये हमारा हो जाएगा cos x upon x log x minus sine x और लॉग एक्स। ये हमारा डी बाई डी एक्स निकल के आया, लॉग एक्स की power cos x, cos x upon x log x minus sine x into log x, यही हमारा आंसर होगा। नोट डाउन कर लिया आप लोग।